एक requested वीडियो है जो कि मुझे काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट किया जा रहा है। सबसे पहले मैं आप लोगों से माफ़ी मांगूंगी, सॉरी बोलूँगी कि मैंने अब तक ये रिक्वेस्ट फुलफ़िल नहीं किया था। मैं बहुत लेट हूँ, I know I know, लेकिन जब मैं आपको आज बता रही हूँ तो मैं आपको अपना हंड्रेड परसेंट दे के बता रही हूँ। मैं आपको बता रही हूँ कि मैं अपने कोन्स कैसे बनाती हूँ। जी हाँ, आप सब ये जानना चाहते हैं कि मैं इतने ब्यूटीफुल mehndi डिज़ाइंस कैसे बना पाती हूँ और मेरे कोन इतने स्मूथ और इतने थिन कैसे चलते हैं। जी हाँ, मैं आपको बताऊँगी कि आप किस तरीके से अपना mehndi कोन घर पे बना सकते हैं। सब मुझसे पूछते हैं कि क्या मैं बाहर से कोन लाती हूँ या मैं ख़रीद के मंगवा रही हूँ, बाहर से आ, किसी ब्रांड का कोन यूज़ करती हूँ। जी नहीं, मैं किसी ब्रांड का कोन यूज़ नहीं कर रही हूँ फ़िलहाल। हाँ, कुछ ब्रांड्स हैं अच्छे अच्छे जिनको मैं जानती हूँ कि वो सब ठीक हैं, आप यूज़ कर सकते हैं, पर मैं खुद से बना के ही यूज़ करती हूँ। जब आपको बताऊँगी कि मैं किस तरीके से और क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डालती हूँ। वैसे मैं एक ही तरीके से नहीं बल्कि अलग अलग तरीके से बनाती हूँ mehndi को। वो डिपेंड करता है हर के हाथों पे। जिनकी हाथ बिल्कुल ही नहीं कलर आता है उनके लिए आ, अलग mehndi कोन्स बनता है, जिनके हाथों में काफ़ी ज़्यादा कलर आ जाता है उनके लिए अलग mehndi कोन बना सकते हैं, और जिनके हाथों में मीडियम कलर आता है आता है कलर तो उनके लिए अलग कोन बना सकते हैं। ये एक मीडियम हाथों के लिए कोन है जो कि मैं नॉर्मली बनाती हूँ। नॉर्मल जिनको नॉर्मल हाथ है, किन्हीं किन्हीं के हाथ में बिल्कुल नहीं आता तो उनका कोन अलग बनाते हैं हम लोग, ठीक है। तो चलिए मैं आज आपको बताऊंगी कि कैसे बनाएं। सबसे पहले thanks a lot, आप लोगों ने मेरा बहुत सपोर्ट किया है, बहुत सारे कमेंट आते हैं मुझे, लाइक्स आते हैं, आप लोग I am sure कि आप लोग शेयर भी करते होंगे मेरे वीडियोस को। सो, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको। ना सिर्फ इंडिया से बल्कि पूरे वर्ल्ड से मुझे क्वेरीज आते हैं, पूरे वर्ल्ड से मेरे व्यूवर्स हैं जिनको देख के मुझे बहुत अच्छा लगता है। बिलीव मी, मुझे बहुत बहुत खुशी मिलती है कि मेरे काम को अप्रिशिएट किया जा रहा है। सबसे पहले मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे आने वाले बहुत सारे वीडियोस के लिए, और सारे के सारे बहुत ही अमेजिंग होने वाले हैं, उन वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स से शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। अगर कुछ आप स्पेसिफिक कुछ जानना चाहते हैं मेरे बारे में, मेरे कोन के बारे में, मेरी mehndi डिज़ाइंस के बारे में, तो आप ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी और मैं बताऊँगी आपको कि आप किस तरीके से मेरे जैसा कोन बना सकते हैं। जी, आपको जो चाहिए वो है सबसे पहले बिल्कुल ही फ्रेश mehndi पाउडर होना चाहिए। ज़्यादा पुराना ना हो तो ज़्यादा अच्छा, पुराना हो तो भी कोई, क्योंकि अगर वो नेचुरल है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और कलर भी आ ही जाता है, लेकिन अगर वो फ्रेश होगा तो बहुत अच्छा कलर देगा और आपको ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा टाइम रखने की और ज़्यादा कुछ मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सेकेंड इंग्रेडिएंट है लौंग, दो लौंग। लौंग थोड़ा गर्मी देता है जिससे कि कलर आ जाता है। अगर आपको ज़्यादा कलर नहीं आता है तो लौंग आप ज़रूर दे दें। यूकलिप्टस ऑयल, जिसको कि हिंदी में नीलगिरी ऑयल कहते हैं। हाफ ग्लास ऑफ वाटर ले लीजिए। ये मैं सिर्फ दो कोन बना रही हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी अपने कोन्स बना चुकी हूँ आज के ट्यूटोरियल्स के लिए, तो मैं आपको सिर्फ दो कोन बना करके दिखाऊंगी आज। तो उसके लिए दो लौंग और हाफ ग्लास ऑफ वाटर काफ़ी है। मैंने चार चम्मच mehndi लिया है और चाय पत्ती। अब एक पैन लीजिए, उसमें आप पानी डालिए, दो लौंग डाल दीजिए और दो चम्मच चाय पत्ती डाल दीजिए। अब इसको बॉईल होने के लिए दे दीजिए। Fifteen twenty minutes, fifteen minutes at least boil होना चाहिए। ये अच्छे से बॉईल हो करके देखिए इसका पानी ऐसा आ जाएगा। और उसके बाद आप mehndi में थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके अच्छे से मिक्स करें। mehndi के कोन में सबसे इम्पॉर्टेंट जो बात है वो मैं आपको बता दूं कि मेरा ये जो mehndi है वो थ्री फिल्टर्ड mehndi है और उसके बाद भी मैंने एक बार खुद से भी फ़िल्टर किया है। मैंने ऑलरेडी जो परचेज़ किया वो तीन बार फ़िल्टर किया हुआ mehndi परचेज़ किया है और उसके बाद भी मैंने एक बार घर पे खुद से फ़िल्टर किया। आप अगर अगर आपको थ्री फिल्टर्ड mehndi नहीं मिल रहा है तो आप डबल ले लो, डबल फिल्टर्ड ले लो, सिंगल फिल्टर्ड भी लो, तो आप फिर खुद से उसको दो बार कम से कम फ़िल्टर करो, जो कि कॉटन के कपड़े में रख करके और उसको फ़िल्टर कर सकते हैं ईजीली उससे। मैं आपको अगर आप चाहिए तो मैं आपको फ़िल्टर करते हुए एक वीडियो दूंगी जिसको आप देख सकते हैं कि आप किस तरीके से फ़िल्टर कर सकते हैं। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट पार्ट है mehndi कोन का वो है कि आप कितने अच्छे से इसको मिलाते हैं और उसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी है। तो जब आप बना रहे हो तो सबसे पहले mehndi डालेंगे और वो जो पानी मैंने बॉईल करवाया लौंग और चाय पत्ती का, उसको छान करके उसके बाद चम्मच चम्मच इसमें डालना है। पहले थोड़ा सा ज़्यादा डाल दें, उसको मिक्स करें, फिर चम्मच चम्मच से कि ज़्यादा पानी ना डल जाए, वो बहुत थिन ना हो जाए। उसकी कंसिस्टेंसी इतनी अच्छी होनी चाहिए, ऐसी होनी चाहिए। पहले आप इसको बहुत ज़्यादा मिक्स करें, अच्छे से मिक्स करते रहें। काफ़ी टाइम लगता है मिक्स करने में मुझे तो, और जब मैं ज़्यादा बनाती हूँ तो मैं उसको कि मैं ब्लेंडर से ब्लेंड कर देती हूँ तो उसमें कम टाइम लगता है। पहले जब आप डालते हैं तो पाँच मिनट छोड़ दें उसको पानी में, जितना डाल करके थोड़ा गीला गीला, फिर उसको फिर से मिक्स करें अच्छे से। और जब उसकी कंसिस्टेंसी ऐसी हो जाएगी तो अपना कोन लें और कोन में mehndi इस तरीके से डाल के इसमें हाफ टी स्पून नीलगिरी ऑयल डाल के, यूकलिप्टस ऑयल डाल के आप इसको फिर से अच्छे से फेंट लें, मिला लें और इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए। ऐसा होना चाहिए जो कि ये ना तो फिसल के गिर जाए और ना ही वो बिल्कुल स्टिफ हो जाए, हल्का सा वो इस तरीके से लटके, ऐसे ऐसे लेस के अकॉर्डिंग होना चाहिए कि थोड़ा निकले, वो निकलने की कोशिश करे लेकिन निकल ना पाए।
और फिर आप इसको लॉक कर दें सेलो टेप से। आप देख सकते हैं इस तरीके से आपका कोन तैयार हो जाएगा। बहुत ही simple है बनाना आपका कोन, और मैंने ऑलरेडी पहले से कोन तैयार करके रखा है जो आज मैं वीडियोस बनाने वाली हूँ उनके लिए, और मेरा एक ऑर्डर भी है उसके लिए भी। तो ये सारे कोन्स जो हैं वो ना तो रुकेंगे ना कुछ भी प्रॉब्लम होगी आपको, और फटाफट आप अच्छे अच्छे mehndi डिज़ाइंस बना सकते हैं। देखिए मैं एक छोटा सा फ्लावर बना के भी दिखा रही हूँ आपको, ये कितना स्मूथ चल रहा है। जी हाँ, आप ऐसी mehndi कोन बनाइए तो आपका भी बिल्कुल मेरे जैसा ही mehndi डिज़ाइंस बनेगा और आप हमेशा खुश रहेंगे अपने mehndi डिज़ाइन से। और इम्प्रूव करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप अपना कोन ज़रूर बहुत अच्छा बनाएं। जब भी आप मार्केट से लेते हैं और वो फिल्टर नहीं होता और वो जब रुकता है तो आपके डिज़ाइंस ख़राब होते हैं। तो जब आप सीख रहे हो तो आप जब मेरे वीडियोस देखते हैं और वैसा सेम कॉपी करते हैं तो आप सबसे पहले ये देखिए कि आपका कोन बहुत अच्छा होना चाहिए, फिर आप डिज़ाइंस अच्छे से बनाइए। ठीक है, अगर आपको मेरा वीडियो ये पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और और मैं आगे आपको बताऊंगी कि आप किसी भी mehndi से आप किस तरीके से अपने हाथों में mehndi का रियल कलर ला सकते हैं विदाउट एनी केमिकल्स। मैं केमिकल्स को कभी प्रमोट नहीं करती, मेरे mehndi कोन में कोई भी केमिकल्स नहीं होता। और मैं लोगों को यही बोलती हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि आपके हाथ बर्न हो जाते हैं, हाथ पैर बर्न हो जाते हैं, आपको आपके स्किन में इरिटेशन होती है, तो इसीलिए आप प्लीज़ केमिकल फ्री ही लगाएं। ऑर्गेनिक mehndi पाउडर ख़रीदें। राजस्थानी मैं जो यूज़ करती हूँ वो है राजस्थानी mehndi पाउडर। सो आप लोग भी अच्छी mehndi पाउडर लें और घर पे खुद से बनाएं, ना कि केमिकल वाले कोन्स को ख़रीद करके आप अपने हाथ को ख़राब करें।
मैं आगे आपको ज़रूर बताऊंगी कि बिना कुछ डाले हुए भी आप किस तरीके से mehndi अपने हाथों पे mehndi का कलर बहुत अच्छा कलर ला सकते हैं। और मैं ये भी बताऊंगी दूसरे वीडियोस में कि आप अलग-अलग तरीके से कैसे कैसे आप mehndi कोन्स बना सकते हैं। मैं एक नहीं बल्कि पाँच छः तरीके से mehndi कोन्स बनाती हूँ, तो मैं वो अपने तरीके आपसे शेयर ज़रूर करूँगी। Thanks for watching, subscribe for more videos. Thank you.